आप लोगों की स्क्रीन के सामने आप लोगों को भगत सिंह जी की फोटो दिखाई दे रही होगी। और आज आप लोग देखते हैं कि आज़ाद भारत में आप लोग रह रहे हैं और आप सोचिए कि आज़ादी का मतलब आप देखिए कि आपके मौलिक अधिकार हैं, आप लोग कुछ भी बोल सकते हैं, भारत में कहीं भी जा सकते हैं, आप लोग कोई भी संगठन बना सकते हैं, आप देखिए चुनाव भी लड़ सकते हैं। आप लोग इस तरह की जितनी भी स्वतंत्रताएं मिली हुई हैं, इसके लिए आप देखिए कि कई लोगों ने अपनी जान दी हुई है, तब जाकर आप देखिए आप सबको मिला हुआ है। और कहते हैं ना कि जो आसानी से मिल जाता है हम उसकी कदर नहीं करते हैं। अब एक बार आप लोग सोच के देखिए, भगत सिंह आप देखिए कि छोटी सी उम्र में, लगभग 24 साल की उम्र में उन्हें फांसी दे दी जाती है। आप समझ रहे हैं, इस तरह के कई लोगों को उस समय फांसी पर चढ़ा दिया जाता है या जेलों में डाल दिया जाता है। ये सब आप देखिए कि देश की, एक देश को आज़ाद करने के लिए लड़ाई लड़ रहे थे। और वरना सोचिए कि उस समय भी आप देखिए गद्दार हुआ करते थे। आप देखिए कि रानी लक्ष्मीबाई के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, उस समय भी गद्दार हुआ करते थे। ये लोग भी चाहते तो आप देखिए अंग्रेजों के साथ मिलकर मलाई खा सकते थे, लेकिन आप देखिए कि उस समय इन्होंने अपने कर्म किए, जो आप देखिए देश हित में काम किया, लोगों के हित में काम किया। आज तब जाकर हम लोग और आप लोग सम्मान करते हैं इनका, इनका पूजा करते हैं। और उस समय के गद्दारों के बारे में आप देखिए, इतिहास की कोई स्पेशल बुक्स उठा के देखिए, उस समय की जितने भी, जिनने भी गद्दारी की, जो भी राजा महाराजा रहे हैं, साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि इस ये गद्दार था, ये राजा गद्दार था। और आज देखिए कि उनके जो भी अभी वंशज है, जो भी उनकी नई पीढ़ियां है, वो इन लोगों के सामने जाकर एक तरह से आप देखिए क्षमा मांग रहे हैं अपने पूर्वजों की। तो मुझे लगता है कि आज आप, भले आप लोग कुछ भी कर लीजिए, लेकिन इतिहास में मूल्यांकन निष्पक्ष तरीके से होता है। आज हम लोग जो भी कर रहे हैं, हो सकता है कि हम लोग सत्य का साथ दे रहे हैं, हो सकता है कि हम लोग झूठ का साथ दे रहे हैं, गलत का साथ दे रहे हैं। तो ये मायने हो सकता है कि झूठ का साथ देने वाला अभी पावर के कारण, अपने पैसे के कारण बच सकता है, लेकिन आज से कुछ सालों बाद जब हम आप नहीं रहेंगे, उसके बाद आप देखिए इतिहास लिखा जाएगा, इस समय का भी इतिहास लिखा जाएगा। तो उस समय आप समझिए कि हमारे बारे में क्या थे, हम सत्य थे, गलत थे, वो जरूर सब उसका मूल्यांकन किया जाएगा। आज भगत सिंह के बारे में हम लोग बात करते हैं और आप देखिए कि आजकल राजनीति में भी भगत सिंह की काफ़ी चर्चाएं हो रही हैं। कई राजनेता इनके मार्गदर्शन की बात कर रहे हैं, इनकी विचारधारा पर चलने की बात कर रहे हैं, इन्हें अच्छी तरह से पूज रहे हैं। और कभी-कभी लगता है कि देखिए कुछ राजनीतिक पार्टियां ठीक हो सकती हैं, कुछ राजनेता आप ठीक के ठीक हो जा सकते हैं, लेकिन अधिकतर राजनेता आप देखिए कि वोट बैंक के लिए हमारे महापुरुषों का, हमारे शहीदों का एक तरह से नाम लेते हैं, उनकी बात करते हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग भगत सिंह के बारे में बात करें तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि इनका नाम भगत सिंह था। क्या था? भगत सिंह था इनका नाम। और भगत सिंह संधू इनका पूरा नाम था। आप लोग सामान्य तौर पर भगत सिंह के नाम से जानते होंगे, लेकिन याद रखिए इनका नाम भगत सिंह संधू था। और उपनाम भगत सिंह भागो भागोवाला इनका उपनाम हो गए। और जन्मदिन की बात करें तो 28 दिसंबर 1907 में इनका जन्म होता है। और आप सभी जानते हैं कि 1907 वो साल है जब हमारे ऊपर अंग्रेजों का शासन चल रहा था, हमारे पास कोई अधिकार नहीं थे। इनका ग्राम हुआ था, इनका जन्म हुआ था ग्राम बंगा, तहसील जरनवाला, जिला लायलपुर, पंजाब। यानी कि अब आप देखेंगे ये जगह आपकी पाकिस्तान में पड़ती है। इनके पिता किशन सिंह और माता का नाम विद्यावती कौर था। और इनकी शिक्षा DAV high school Lahore national college Lahore से अपनी शिक्षा पूरी करते हैं। 1923 के लगभग की बात है। और कला, इनकी शैक्षिक योग्यता की बात करें तो इन्होंने कला में स्नातक की हुई थी और इन्होंने कुछ संगठन से भी जुड़े रहे। नौजवान Bharat Sabha, Hindustan Republican Association, Kirti Kisan Party, Kranti Dal, इससे अपना आंदोलन चलाते रहे इन संगठनों से जुड़कर। राजनीतिक विचारधारा की बात करें तो समाजवाद और राष्ट्रवाद इनकी विचारधारा थी। और याद रखिए आज के जो राष्ट्रवाद की जो लोग परिभाषा देते रहते हैं, इससे उनकी, उनके राष्ट्रवाद की परिभाषा अलग ही थी, ठीक है। इनकी आप सभी जानते हैं कि 23 मार्च 1931 को इन्हें फांसी दे दी गई थी। और आप सभी को एक क्वेश्चंस भी, अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपने देखा होगा, पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, उसमें कई बार क्वेश्चंस पूछ लिया कि भगत सिंह के साथ किन दो अन्य लोगों को फांसी दी गई थी। तो राजगुरु और सुखदेव भगत सिंह को आप देखेंगे 23 मार्च 1931 को फांसी दी गई थी लाहौर में। इनके स्मारक the national शहीद मेमोरियल हुसैनवाला पंजाब में आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इनके जीवन पर, तो आप देखें कि 1916 में लाहौर के डीएवी इस विद्यालय में पढ़ते समय युवा भगत सिंह जाने पहचाने राजनेता जैसे लाला लाजपत राय और रास बिहारी बोस के संपर्क में आते हैं। और उस समय पंजाब राजनीतिक रूप से काफी उत्तेजित रहा। और आपको बता दूं, देखिए पंजाब हमेशा एक तरह से राजनीतिक दृष्टि से देख लीजिए या क्रांतिकारी दृष्टि से देख लीजिए, सबसे आगे रहता है। और आप देखिए कि अभी किसान आंदोलन आपके देश में हुआ था, उसमें आप देखिए सबसे प्रमुख भूमिका किन्होंने, पंजाबियों ने निभाई थी, पंजाब ने निभाई थी, क्रांतिकारियों की भूमि है। और अमृतसर में जो 13 अप्रैल 1919 की घटना हुई थी, जलियांवाला बाग हत्याकांड, तब भगत सिंह मात्र आप देखेंगे 12 वर्ष के थे। एक छोटी सी उम्र में आप देखिए जलियांवाला बाग हत्याकांड ने भगत सिंह की सोच पर गहरा प्रभाव पड़ा। और इस घटना का कहते हैं कि भगत सिंह पर काफी गहरा प्रभाव पड़ा। और हत्याकांड के अगले ही दिन भगत सिंह जलियांवाला बाग गए और उस जगह से मिट्टी इकट्ठा करके इसे पूरी जिंदगी एक निशानी के तौर पर रूप में रखा अपने पास। और इस हत्याकांड ने उनकी अंग्रेजों को भारत से निकाल फेंकने के संकल्प को और सुदृढ़ कर दिया।
और फिर आप देखें कि कैसे उन्होंने अपना क्रांतिकारी जीवन जिया। तो 1921 में जब महात्मा गांधी ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ असहयोग आंदोलन का आह्वान किया तब भगत सिंह ने अपनी पढ़ाई छोड़ दी और आंदोलन में सक्रिय हो जाते हैं। और आज देख लीजिए, अगर आपके कोई आंदोलन चल रहा है और आपसे आप नहीं छोड़ते हैं लोग, और अगर उनके बच्चे अगर आप देखिए उस आंदोलन में थोड़ा भी साथ दें तो माँ बाप उन्हें रोक लेते हैं, समझ रहे हैं, चाहे वो सत्य के लिए, सच के लिए, सत्य के लिए, समाज हित के लिए भली आंदोलन हो। और इसीलिए देखिए आप लोग कि कम ही लोग होते हैं आवाज उठाने वाले सत्य के प्रति। 1922 में जब महात्मा गांधी ने गोरखपुर में चौरी चौरा में हुई चौरी चौरा में हुई हिंसा के बाद असहयोग आंदोलन बंद कर दिया, तब भगत सिंह बहुत निराश हो गए। और भगत सिंह ही नहीं, कई नेता आप देखें उस इस असहयोग आंदोलन वापस लेने के कारण निराश हुए थे और अहिंसा में उनका विश्वास कमजोर हो गया। उस इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि सशक्त क्रांति की स्वतंत्रता दिलाने का एकमात्र उपयोगी रास्ता है। और उन्होंने जुलूसों में भाग लेना प्रारंभ किया और कई क्रांतिकारी दलों के सदस्य भी बन जाते हैं। अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए भगत सिंह ने लाहौर में लाला लाजपत राय द्वारा स्थापित राष्ट्रीय विद्यालय में प्रवेश करते हैं। यह विद्यालय क्रांतिकारी गतिविधियों का केंद्र था और यहाँ वह भगवती चरण वर्मा, सुखदेव और दूसरे क्रांतिकारियों के संपर्क में आते हैं भगत सिंह। काकोरी कांड में रामप्रसाद बिस्मिल सहित चार क्रांतिकारियों को फांसी व सोलह अन्य को कारावास की सजा से भगत सिंह इतने अधिक उद्धृत उद्विग्न हुए कि पंडित चंद्रशेखर आजाद के साथ उनकी पार्टी हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन से जुड़ जाते हैं और उसे एक नया नाम देते हैं हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन। इस संगठन का उद्देश्य सेवा, त्याग और पीड़ा झेल सकने वाले नव युवक तैयार करना था। और क्रांति का प्रथम पाठ देखें तो विवाह से बचने के लिए भगत सिंह विवाह से बच रहे थे, उनकी शादी नहीं हुई थी, आप सभी को मालूम होना चाहिए। तो विवाह से बचने के लिए भगत सिंह घर से भागकर कानपुर चले गए और यहाँ पर गणेश शंकर विद्यार्थी नामक क्रांतिकारी के संपर्क में आए और क्रांति का प्रथम पाठ सीखा। जब उन्हें अपनी दादी माँ की बीमारी की खबर मिली तो भगत सिंह घर लौट आए और उन्होंने अपने गांव से ही अपनी क्रांतिकारी गतिविधियों को जारी रखा। वह लाहौर गए और नौजवान भारत सभा नाम से एक क्रांतिकारी संगठन बनाते हैं। उन्होंने पंजाब में क्रांति का संदेश फैलाना शुरू किया और 1928 में उन्होंने दिल्ली में क्रांतिकारियों की एक बैठक में हिस्सा लिया और चंद्रशेखर आजाद के संपर्क में आए। दोनों ने मिलकर आप देखेंगे हिंदुस्तान समाज प्रजातंत्र संगठन का स्थापना की और इसमें याद रखिए इसका उद्देश्य सशक्त क्रांति माध्यम से भारत में गणतंत्र की स्थापना करना था। लाला लाजपत राय की मौत की आप सभी जानते हैं, मौत का इन्होंने बदला भी लिया था। फरवरी 1928 की बात है कि इंग्लैंड ने इंग्लैंड से साइमन कमीशन नामक एक आयोग भारत आता है और उसके भारत दौरे का मुख्य उद्देश्य था भारत के लोगों की स्वायत्तता और राजतंत्र में भागीदारी। और इस आयोग में कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था, जिसके कारण साइमन कमीशन के विरोध का फैसला किया गया। अब आप सोचिए कि हमारे बारे में कोई फैसला कर रहा है और हमारा कोई उसमें मेंबर शामिल ना हो तो आप समझ सकते हैं क्या स्थिति रहेगी। भारत के लोगों के बारे में वो एक तरह से निर्णय देने जा रहा है, उसमें कोई भारतीय ही शामिल नहीं है।
लाहौर में साइमन कमीशन के खिलाफ नारेबाजी करते हुए समय लाला लाजपत राय पर क्रूरतापूर्वक लाठीचार्ज किया गया और जिससे वह वह बुरी तरह से घायल हो गए और बाद में उन्होंने दम तोड़ दिया। भगत सिंह ने लाला लाजपत राय की मौत का बदला लेने के लिए ब्रिटिश अधिकारी स्कॉट, जो उनकी मौत का जिम्मेदार था, को मारने का संकल्प लिया। उन्होंने गलती से सहायक अधीक्षक सैंडर्स को स्कॉट समझकर मार गिराया और मौत की सजा से बचने के लिए भगत सिंह को लाहौर छोड़ना पड़ा। केंद्रीय विधानसभा में बम फेंकने की योजना भी नहीं की थी। ब्रिटिश सरकार ने भारतीयों को अधिकार और आजादी देने और असंतोष के मूल कारण को खोजने के बजाय अधिक दमनकारी नीतियां का प्रयोग किया। डिफरेंस ऑफ इंडिया एक्ट के द्वारा अंग्रेजी सरकार ने पुलिस को और दमनकारी अधिकार दे दिए और इसके तहत पुलिस संदिग्ध व्यक्तियों गतिविधियों से संबंधित जुलूस को रोक और लोगों को गिरफ्तार कर सकती थी। और केंद्रीय विधानसभा में लाया गया यह अधिनियम एक मत से हार गया और फिर अंग्रेज सरकार ने इसे जनता के हित में कहकर एक अध्यादेश के रूप में पारित किए जाने का फैसला किया। आप समझिए कि आपकी लोकसभा राज्यसभा में कोई बिल आता है और आप देखिए कि वो पास नहीं होता है, वो फेल हो जाता है और फिर क्या करती है सरकार आपकी कि राष्ट्रपति के द्वारा अध्यादेश लाकर उसे लागू कर देती है। मान लीजिए कि उससे देखिए वो रिजेक्ट हो चुका है फिर भी लागू कर दिया जाए तो रोष तो उत्पन्न होना एक सम्मान सामान्य सी बात है। तो इस एक्ट के साथ भी ऐसा ही हुआ। और भगत सिंह ने यद्यपि रक्तपात के पक्षधर नहीं थे, परंतु वे कार्ल मार्क्स के सिद्धांतों से पूरी तरह प्रभावित भी थे। यही नहीं, वे समाजवाद के पक्के पोषक भी रहे और इसी कारण उन्हें पूंजीपतियों की मजदूरी के प्रति शोषण की नीति पसंद नहीं आती थी। उस समय चूंकि अंग्रेज ही सर्वो सर्वे सर्वा थे और बहुत कम भारतीय उद्योगपति उन्नति कर पाए थे और अतः अंग्रेजों के मजदूरों के प्रति अत्याचार से उनका विरोध स्वाभाविक था। मजदूर विरोधी ऐसी नीतियों को ब्रिटिश संसद में पारित न होने देना उनके दल का निर्णय था। सभी चाहते थे कि अंग्रेजों को पता चलना चाहिए कि हिंदुस्तानी जाग चुके हैं और उनके हृदय में ऐसी नीतियों के प्रति आक्रोश है। ऐसा करने के लिए उन्होंने दिल्ली की केंद्रीय असेंबली में, जहां अध्यादेश पारित करने के लिए बैठक का आयोजन किया जा रहा था, में बम फेंकने की योजना बनाई थी। और याद रखिए, ये सावधानी पूर्वक रची गई साजिश थी जिसका उद्देश्य किसी को मारना, चोट पहुंचाना नहीं था, बल्कि सरकार का ध्यान आकर्षित करना था। उन्होंने यह दिखाना था कि उनके दमन के तरीकों को और अधिक सहन नहीं किया जाएगा। ठीक है, फिर आप देखेंगे निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय असेंबली में भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने केंद्रीय विधानसभा सत्र के दौरान विधानसभा में बम फेंका और इन दोनों ने एक ऐसे स्थान पर बम फेंका जहां कोई मौजूद नहीं था, खाली डली हुई थी और अन्यथा उसे चोट लग सकती थी। पूरा हाल धुएं से भर गया। भगत सिंह चाहते तो भाग भी सकते थे, पर उन्होंने पहले ही सोच रखा था कि उन्हें दंड स्वीकार है, चाहे वह फांसी ही क्यों ना हो। अतः उन्होंने भागने से मना कर दिया और उस समय वे दोनों खाकी कमीज और निकर पहने हुए थे। बम फटने के बाद उन्होंने इंकलाब जिंदाबाद, साम्राज्यवाद मुर्दाबाद का नारा लगाया और अपने साथ लाए हुए पर्चे हवा में उछाले और इसके कुछ ही देर बाद पुलिस आ गई और दोनों को गिरफ्तार कर लिया जाता है, बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह को। भगत सिंह की और भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को आप सभी जानते हैं कि एक ही दिन फांसी हुई थी। 7 अक्टूबर 1930 को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को विशेष न्यायालय द्वारा मौत की सजा सुनाई जाती है। और भारत के तमाम राजनीतिक नेताओं द्वारा अत्यधिक दबाव और कई अपीलों के बावजूद 23 मार्च 1931 को शाम में सात बजकर तैंतीस मिनट पर भगत सिंह और इसके दो, इनके दो सुखदेव और राजगुरु को फांसी दे दी जाती है। फांसी पर जाने से पहले वे लेनिन की जीवनी पढ़ रहे थे और जब उनकी, उनसे उनकी आखिरी इच्छा पूछी गई तो उन्होंने कहा कि वह लेनिन की जीवनी पढ़ रहे थे और उन्हें वह पूरी करने का समय दिया जाए। कहा जाता है कि जेल के अधिकारियों ने उन्हें यह सूचना दी कि उनके फांसी का वक्त आ गया। उन्होंने कहा, ठहरिए, पहले एक क्रांतिकारी दूसरे से मिल तो ले। और फिर एक मिनट बाद किताब छत की ओर उछाल कर बोले, ठीक है, अब चलो। तो मुझे लगता है कि आप देखिए, मौत सामने खड़ी हुई है, इस तरह के शब्द बोल पाना बड़ी हिम्मत का काम रहा होगा। इन पर कई मूवियां भी बनी हुई हैं। भगत सिंह ने भारतीयों की आत्मा के भीतर अभी भी जो प्रेरणा दी हुई है वह फिल्मों की लोकप्रियता उनके जीवन पर नाट्य रूपांतरण में महसूस की जा सकती है। शहीद 1965 में, the legend of Bhagat Singh 2002 में जैसी फिल, कई फिल्में 23 वर्षीय क्रांतिकारी के जीवन पर बन चुकी हैं। भगत सिंह से जुड़े मोहे रंग दे बसंती चोला, सरफरोशी की तमन्ना जैसे लोकप्रिय गीत आज भी भारतीयों में दिल देशभक्ति की भावनाएं जगाते हैं। उनके जीवन, विचारधारा और विरासत के बारे में कई किताबें, लेख और पत्र भी लिखे जा चुके हैं। ये है भगत सिंह की जीवनी, भगत सिंह की कहानी, आप समझ रहे हैं। और मुझे लगता है कि आजकल इनकी उम्र के बच्चों को देखिए, अपने बारे में केवल सोचते हैं और देश में कुछ भी चलता रहे उन्हें कोई फर्क भी नहीं पड़ता है। और मुझे तो लगता है कि आज की पीढ़ी को उन्हें मालूम ही नहीं होता है कि आखिर होता क्या है। आप देखिए, कृषि कानून आए हुए थे, देश भर का किसान विरोध कर रहा था, लेकिन फिर भी आपने देखा है कि लोगों से पूछिए कि आखिर ये है क्या, तो उन्हें मालूम ही नहीं रहता है। कई नेताओं को मैंने देखा है कि उसके सपोर्ट में थे, या कई नेताओं को देखा है जो उसके विरोध में थे। दोनों लोगों को मालूम नहीं था कि इसमें सही क्या है, गलत क्या है। तो आप समझ सकते हैं क्या स्थिति बनी हुई है। और बताइए आप लोग किसी के शहीद या आज़ादी सेनानी, जो भी स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं, उनके में बारे में बात करनी हो तो करते रहेंगे, नाम आप लोग बताते रहिए। जी जीवनी या बायोग्राफी के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें जाकर देखते रहा करिएगा। जो भी व्यक्ति चर्चा में रहता है या जो भी हमारे महापुरुष रहे हुए हैं, सब पर बात करते रहते हैं। ठीक है, आप लोग एंजॉय करिए।